नमस्कार दोस्तों, Pawan Wagh Academy में आपका स्वागत है। आज का हमारा टॉपिक है Conic Section. जी हाँ दोस्तों, Conic Section का मैंने कुछ फर्स्ट एक्सरसाइज का कुछ पार्ट मैंने अपलोड किया था लास्ट ईयर, और फिर किसी कारण से वो कंप्लीट नहीं हो पाया, तो मैंने सोचा चलो नया सीरीज शुरू करते हैं Conic Section का, और बहुत अच्छे से आपको समझ में आ जाएगा क्योंकि ये टॉपिक अपने आप में बहुत ही कमाल का है। दोस्तों आज के टॉपिक को शुरू करने से पहले आपसे रिक्वेस्ट करना चाहूँगा कि अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि यार हमको मिलियन पे पहुंचना है और मिलियन पे आप ही हमें पहुंचा सकते हैं। बहुत करीब है, बस जल्दी से आप लोग लगा दीजिए दम तो काम हो जाएगा। ठीक है, चलिए ज़्यादा बात नहीं करता, शुरू करता हूँ आज के टॉपिक को। दोस्तों नाम है Conic Section. आपने क्रॉस सेक्शन सीखा होगा ना कि एक पाइप का एरिया कम कर दिया, क्रॉस सेक्शन कम कर दिया, प्रेशर से पानी निकलता है, है ना। सेक्शन, Conic Section मतलब कोनिक के कुछ पार्ट, कोन के कुछ पार्ट, कोन से रिलेटेड है। देखो नाम भी कैसा है, Conic Section, कोन भी है और उसका सेक्शन भी है, मतलब कोन का कुछ भाग है, है ना। जो नाम दे के रखा है Conic Section, वो आपको यही बताता है कि यार कोन से रिलेटेड कुछ तो भी है, और ये कोन से रिलेटेड क्या है, तो कुछ उसका भाग होगा, कुछ एरिया होगा। हम्म, जैसे क्रॉस सेक्शन हम देखते थे, क्रॉस सेक्शन में एरिया देखते थे, वैसे ही यहाँ पर कुछ है, लेकिन यहाँ एरिया है या क्या है वो सारी चीज़ें हम समझते हैं। अच्छा, इसके अंदर क्या होता है कि आप देखिए इस तरह का मैंने दो दो कोन लगा दिए, किधर लगा दिया किधर लगा दिया। एक्चुअली दो दो कोन क्यों लगाए? एक्चुअली इसी से ही अलग अलग हमें जो शेप्स मिलते हैं। मतलब आप अगर कहें तो लाइन भी इसी से मिलती है भैया, सर्कल भी इसी से मिलता है, है ना, parabola इससे मिलता है, hyperbola इससे मिलता है, इलिप्स इससे मिलता है, है ना। तो बहुत सारे जो अलग अलग ये है वो सारे के सारे इससे मिलता है। तो शुरुआत से हम देखते हैं कि एग्जैक्टली इस टॉपिक में क्या है। अगर इस टॉपिक में देखा जाए तो हम parabola के बारे में सीखेंगे, Conic Section में parabola पहले सीखेंगे, फिर हम एलिप्स के बारे में सीखेंगे, hyperbola सीखेंगे। उसके बाद अगले पार्ट में हमको स्टैंडर्ड इक्वेशंस ऑफ conics हम देखेंगे, equation of tangent of conics हम देखेंगे, टेंजेंट कैसे जाती है। टेंजेंट हमने सर्कल की देखी है जो टच करके जाती है। जैसे साइकिल का एक पहिया अगर रोड पे चलता है तो रोड उस समय टेंजेंट का काम करता है और साइकिल का पहिया एक सर्कल का काम करता है। ठीक है, कंडीशंस जो होंगी टेंजेंसी की वो हम सीखेंगे। अच्छा, लास्ट ईयर हमने इसमें क्या सीखा था? तो लास्ट ईयर हमने सेक्शन फार्मूला तक सीखा था। कोऑर्डिनेट ज्योमेट्री का ही अगला पार्ट है। आपने सर्कल इधर सीख लिया, स्ट्रेट लाइन सीख लिया, उसी का अगला पार्ट है। तो उसी में हम अगली चीज़ सीखने वाले हैं। अब अगर देखा जाए तो ये जो आप देख रहे हैं इसके अंदर आप देखेंगे कि यार ये तो दो दो कोन सर ने लगा है, है ना। ये double napped right circular cone है, इसका नाम क्या है? Double napped right circular cone. मतलब डबल नैप्ड क्यों भैया? दो दो है, राइट सर्कुलर क्यों? कोन हमेशा हम राइट सर्कुलर ही लेते हैं, है ना, राइट सर्कुलर कोन ही लेते हैं, ठीक है। जैसे मैं आगे आपको लेके चलता हूँ इसके अंदर, जैसे यहाँ दो चीज़ें बड़ी कमाल की है कि ये बनता कैसे है। तो यहाँ पर एक होती है इस तरह की लाइन, है ना, एक होती है इस तरह की लाइन जो यहाँ से होके जाती है, एक मिनट रुकना, जो यहाँ से इस तरह से होके जाती है ऐसे, एक लाइन ऐसी होती है जनरेटर। अगर मैं इस लाइन को पकड़ूं, है ना, इस लाइन को पकड़ूं मैं और ऐसा गोल गोल घुमा दूं, ऐसा गोल गोल घुमा दूं तो बनेगा कोन, है ना। एक लाइन में ऐसी रखूं और एक लाइन में ऐसी रखूं और इसको मैं ऐसा घुमा दूं, है ना, मैं दो ऐसे रखता हूं, एक ऐसा रखता हूं और एक ऐसा रखता हूं। और अगर इसमें यहाँ साइड से दिखता है, हाँ, अगर इसमें मैं जो ये जो ब्लू वाला पेन है मैं इसको ऐसा घुमा दूँ, ऐसा, है ना, इसको मैं ऐसा घुमा दूँ तो मुझे क्या मिलेगा, मुझे इस तरह से एक double napped right circular cone मिलेगा। तो जो लाइन लाइन में घुमा रहा हूँ, जो पेन में घुमा रहा हूँ, वो क्या है, वो जनरेटर का काम कर रहा हूँ, उसको घुमाया मैंने तो ये लाइन ऐसी घूम जाएगी, ऐसी, तो ये घूम के आ जाएगा और जनरेटर बनेगा, है ना। यहाँ पर दिख रहा है जनरेटर, नीचे सर्कल बनेगा, ये जो बनेगी ये एक्सिस होगी। और डबल नेप्ड क्यों बोलते हैं, ये ऊपर का पार्ट और नीचे का पार्ट, ये है, इसको कहते हैं नेप्ड, ये double napped right circular cone है। बच्चों को यही चक्कर पड़ जाता है कि यार सर ये क्या नाम दे दिया डबल नेप्ड, ये double napped right circular cone है, ठीक है ना। बहुत सिंपल सा, एक जनरेटर होता है और एक एक्सिस होती है, एक जनरेटर होता है, एक एक्सिस होती है, है ना। इसको बहुत अच्छे से समझ लेना है। आगे मैं आपको लेके चलता हूँ। जैसे आप यहाँ पर देखें, यहाँ देखें तो Conic Sections का सबसे कमाल का चीज ये है कि भैया जब आप किसी double napped right circular cone को एक प्लेन से काटते हो तो प्लेन कैसा जाता है, हुँ? वो प्लेन कैसा जाता है, वो प्लेन सीधा जा सकता है ऐसा, वो प्लेन ऐसा जा सकता है, ऊपर जाएगा तो सर्कल बनेगा, देखो ऐसा जाएगा सर्कल बनेगा, थोड़ा तिरछा जाएगा तो एलिप्स बनेगा, है ना। फिर parabola, hyperbola, ये अलग अलग सेंस इसके बनते चले जाते हैं, है ना। ये चीज़ जो है बड़ी कमाल की है, ये बड़ी कमाल की चीज़ है। ये इसकी मदद से आपको बिल्कुल क्लियर हो जाएगा कि हाँ यार ऐसा गया तो सर्कल हो गया, है ना, ऐसा गया तो एलिप्स हो गया, ऐसा गया तो parabola हो गया, और ज़्यादा ऐसा गया तो hyperbola हो गया। तो ये अलग अलग जो शेप्स बना रहा है, हम इसी के Conic Section में इसी की स्टडी करते हैं। एक और चीज़ बता दूं मैं कि चाहे आप M S T C E T करें या चाहे आप जे ई करें, भैया ये बहुत कमाल का और बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है, बहुत तरीके से इसको करना है, इसमें किसी तरह का आपको डाउट नहीं होना चाहिए। इसीलिए मैंने ज़्यादा से ज़्यादा अलग अलग डायग्राम्स लिए हैं और ज़्यादा से ज़्यादा मैंने कोशिश की है कि मैं इसको ज़्यादा अच्छे से आपके जो थॉट्स को क्लियर कर दूं कि भैया ये चक्कर क्या है, ये है क्या, ये किस बला का नाम है। क्योंकि थ्योरी अगर किताब में देखोगे तो दिमाग घूमने वाला है, इतना सारा भर भर के लिखा है तो इतना भर भर के समझने की <laughs> ज़रूरत नहीं है। सिंपल सिंपल से समझो कि भैया कौन है, कौन है, कौन से जा रहा है, पहले ऐसा जाएगा, पहले यहाँ से जाएगा, अगर ये परपेंडिकुलर जाएगा तो क्या होगा, परपेंडिकुलर मतलब एक्सिस के परपेंडिकुलर अगर गया तो, है ना, ये जो एक्सिस है एक्सिस के परपेंडिकुलर अगर चलेगा तो देखो सर्कल बनाया फिर एलिप्स बनाया, मतलब ये प्लेन के ऊपर डिपेंड करता है कि आप जो प्लेन है, है ना, ये प्लेन अगर ऐसा जाता है तो सर्कल बनेगा, ऐसा जाता है तो एलिप्स बनेगा, और ऐसा जाता है तो hyperbola बनेगा, और ऐसा चले जाता है तो parabola बनेगा। तो ये डिपेंड करेगा कि कैसे जो प्लेन है वो जा रहा है, ठीक है। यहाँ मैं आपको आगे बता दूं कि यहाँ पर भी आपको ये चीज़ देखने मिलेगी भैया ये कोन है, ये कोन है, यहाँ भी आप देख सकते हैं कि ये इस कोन में अगर ऐसा कट करा है ना, ये ऐसा कट करा, या एक थोड़ा समझने के लिए काम करते हैं हम, हम एक समझने के लिए काम करते हैं कि मैंने ये जो लाइन खींची है, है ना, मैंने ये जो लाइन खींची है, एक मिनट रुकना, अब ये सर्कल से अगर ये प्लेन अगर ऐसा चले जाए तो ये देखो राइट एंगल बना रहा है। जब ये सर्कल से ये जो प्लेन है, ये प्लेन जब parabola के, ये प्लेन जब कोन को काटेगा ऐसा राइट एंगल से काटेगा, मतलब एक्सिस को राइट एंगल से काटेगा, राइट एंगल से काटेगा तो सर्कल बनेगा। देखो राइट एंगल से काट रहा है, ये देखो राइट एंगल से काट रहा है, तो यहाँ सर्कल बन रहा है, ये सर्कल बन रहा है। थोड़ा तिरछा जब होगा, यहाँ पर जो दूसरा वाला पार्ट होता है, मैं इसको थोड़ा बढ़ा देता हूँ आगे, ठीक है, मैं इसको भी बढ़ा देता हूँ, मैं इसको भी बढ़ा देता हूँ, तो यहाँ पर एक एंगल बनता है, जनरली इसको थीटा भी बोलते हैं और सीबीएसई वाले इसको एंगल को अल्फा भी बोलते हैं। अभी इस केस के अंदर क्या होता है, इस केस के अंदर ना यहाँ पर ये जो एंगल बनता है ना, ये 90 का बनता है, ये 90 का बनता है, और ये डेफिनेटली दिख रहा है कि ये इससे बड़ा है भैया, ये 90 का है, ये एंगल, ये 90 का एंगल है और ये थीटा से बड़ा है पक्का। इस केस में क्या हो रहा है, इस केस में लाइन ऐसी जाती है, ऐसी जाती है, तो ये एंगल जो बनता है ये इस एंगल से, इस एंगल से थोड़ा, ये इस एंगल से बड़ा होता है, ओके, इस एंगल से बड़ा होता है, लेकिन ये 90 से छोटा होता है, यहाँ पर 90 से ही छोटा होता है। फिर एक एंगल ये आएगा, ये और उस तरह से आएगा, तो यहाँ अलग अलग कंडीशंस में कट रहा है। अब अलग अलग कंडीशंस में कट के तो हम एक समझ ले, ये एंगल की बात मैं भले आपको बाद में बताऊं, क्योंकि पहले आपको ये देखना जरूरी है कि यार सीन क्या है। तो जब इस तरह से कटता है, एक मिनट रुकना, जब ये, जब ये इस तरह से कटता है, जब ऐसा काटेगा प्लेन, जब ऐसा काटेगा तो ये शेप बनेगा कोन के अंदर सर्कल, जब ऐसा काटेगा तो ये ये शेप बनेगा लिप्स, जब थोड़ा ऐसा काटेगा, ऐसा काटेगा मतलब देखो जरा ये लाइन जरा सिंपल, ये पैरेलल दिख रही है, देख लो ये लाइन पैरेलल दिख रही है, कौन सी वाली, ये जो जनरेटर है, जनरेटर और ये जो है पैरेलल दिख रहा है। जब जनरेटर से ये एक्सिस पैरेलल काटेगा, जनरेटर से पैरेलल काटेगा तब बनेगा parabola, और जब एक्सिस के पैरेलल काटेगा तब बनेगा hyperbola. देखो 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 देखो, ध्यान से देखना, यहां क्या दिख रहा है, थोड़ा फिर से समझा देता हूं, एक बार ध्यान से समझ लो। जब ये जो है कोन, इसको अगर मैंने राइट एंगल से काटा तो सर्कल बन रहा है। दूसरी कंडीशन है कि जो जनरेटर है, जनरेटर, ये जनरेटर के पैरेलल मैंने इसको काट दिया ऐसा, तो parabola बना है ना। थोड़ा तिरछा करा तो एलिप्स बनता है, और अगर इसके मैंने खड़ा काट दिया ऐसा तो यहां पर हमारा बनेगा that is hyperbola, ठीक है। ये अलग अलग शेप्स है। आगे पढ़ते हैं इसके अंदर। अभी इसके सारे नाम और सब चीज़ें अच्छे से समझ लो। क्या दे के रखा देखो, ये कहते हैं, ये कहते हैं डबल नेप्ड, है ना। इसमें अपर नेप्ड, ये ऊपर वाला नैप है और ये नीचे वाला नैप है, ये लोअर नैप है, है ना। ये अपर नैप है, ये लोअर नैप है। इसके अंदर पहली कंडीशन है कि सर्कल बन रहा है यहाँ पर, और यहाँ दिख रहा है कि जो थीटा वन है ये एंगल 90 का है। हम्म, ये 90 का किससे 90 का बना रहा है ये? ये 90 का कैसे बना रहा है थोड़ा देख लो भाई, ये 90 कैसे है? जब ये सर्कल इसके ऊपर परपेंडिकुलर बन रहा है, ये इसके ऊपर परपेंडिकुलर बन रहा है, इसके लिए ये जो है ये 90 का है। यहाँ एसेंट्रिसिटी जीरो होती है। अभी एसेंट्रिसिटी क्या होती है मैं उसके ऊपर भी आता हूँ, है ना। एक्चुअली ये रेशो होता है दो अलग अलग वैल्यूज़ का, उसके ऊपर मैं पहुंचता हूँ तब जाके अब बात करेंगे, फिर मैं वापस आपको यहाँ लेके आऊँगा। इलिप्स क्या होता है? इलिप्स में थीटा टू बड़ा होगा, थीटा टू बड़ा होगा इस आर और इस एच के जो एंगल बनेगा यहाँ पर, मतलब मैं यहाँ पर इस एंगल से बात कर रहा हूँ। अगर मैं इसको थीटा लेता हूँ तो क्या होगा, ये अपोजिट साइड अपॉन, ये अपोजिट साइड अपॉन हाइपोटेन्यूज। तो यहाँ ये जो ये जो एंगल बन रहा है, ये थीटा टू जो बन रहा है ना, ये थीटा टू बड़ा होगा थीटा से, ऐसा लिखो। यहाँ tan inverse R upon H लिखा है। थीटा थ्री क्या है? थीटा थ्री यहाँ पर जो है वो बनेगा थीटा के इक्वल। थीटा थ्री जो है वो थीटा के इक्वल बन रहा है। अब आप बोलोगे सर ऐसे कैसे थीटा थ्री कैसे बना? मैंने आपको बताया कि जब ये इसके पैरेलल जाएगा, देखो ध्यान से, ध्यान से देखना, ये ऐसा गया, थीटा कहाँ बन रहा है? थीटा यहाँ बन रहा है। ये जब इसके पैरेलल जा रहा है, मतलब कि ये लाइन, ये लाइन जो है, ये जनरेटर जो है, ये जनरेटर के पैरेलल आपने इसको काटा है, तो यहां पर ये जो एंगल बन रहा है, कौन सा वाला, ये वाला एंगल, ये देखो करस्पॉन्डिंग एंगल बनेंगे, ये ऐसा भी जा रहा है, ये भी ऐसा जा रहा है। तो ये जो एक्सिस से जो एंगल बनेगा ये वाला, ये थीटा और ये थीटा थ्री, ये आपस में इक्वल होने वाले हैं, ठीक है। यहाँ पर थीटा टू, थीटा थ्री और थीटा इक्वल होने वाले। तीन अलग अलग कंडीशन है। पहली कंडीशन, पहले चार कंडीशन समझ लो। पहली कंडीशन कि जब ये थीटा वन जो है ये 90 काटे, मतलब कि डायरेक्ट उसको ऐसा काटा, हुँ? आप मट्टी का कोन बना के उसको काट सकते हो, ऐसे काट के देखना आपको सर्कल मिलेगा। अगला वाला जो है थीटा टू, इसको आपको थोड़ा तिरछा करना है। जैसे आप थोड़ा तिरछा करोगे तो थीटा टू बनेगा। थीटा टू क्या होगा? Theta two will be greater than this, इससे बड़ा होगा ये वाला एंगल, है ना। ये थीटा वन है, ये थीटा टू है, theta two is greater than this. फिर थीटा थ्री जो है वो, ये थीटा थ्री इसके इक्वल आएगा। क्यों इक्वल आएगा? क्योंकि यार ये पैरेलल जा रहा है, इसके पैरेलल जा रहा है, तो ये जो एंगल बनाएगा एक्सिस से, ये वाला एंगल और ये वाला एंगल सेम होगा। देखो ना, अगर आप देखो तो करस्पॉन्डिंग एंगल बन रहा है, ये ऐसे कुछ बन रहा है ना, देखो ना ये ऐसे बन रहा है। क्या हो गया इसको, डॉटेड लाइन काय को बना रहा है, हाँ ये ऐसा कुछ बन रहा है, ये एंगल और ये एंगल ऐसा बन रहा है, तो यार ये तो ये एंगल अगर थीटा है और ये थीटा थ्री तो ये इक्वल ही होंगे, ठीक है ना, इस तरह से है। तो ये बेसिक चीज़ें हैं जो आपको समझ में आना चाहिए। मुझे लगता है क्लियर हो गया होगा आपको। और जब पैरा जो ये क्या कहते हैं hyperbola, मतलब जब प्लेन जो है वो ऐसा सीधा काटे, ये एक्सिस के सीधा काटे, एक्सिस से सीधा काटे, तो उस केस में ये जो है क्या कहते हैं यहाँ देके रखा है कि थीटा फोर जो होगा वो इससे छोटा होगा, थीटा फोर जो बनेगा वो छोटा होगा थीटा से, ठीक है, मतलब ये वाला जो एंगल यहाँ जो बनेगा, ठीक है। तो अभी हमको ये देखो इसने यहाँ बना के रखा है लेकिन ये नहीं है, ठीक है, ये जो है ये छोटा होने वाला है। हम्म, चलो मैं आपको आगे लेके चलता हूँ अगले कंडीशन पर, अगले डायग्राम के ऊपर। अब आगे हमारा Parabola थोड़ा देख लो, Parabola कब बनता है, पहले Parabola कब बनता है वो भी देख लो। ये देखो Parabola कब बनता है, Parabola तब बनता है जब जनरेटर के पैरेलल में हमारा एक्सिस जाता है, सॉरी प्लेन जाता है। जनरेटर ये है भाई, जनरेटर हमने किसको बोला था, जो लाइन तिरछी होके, जो लाइन तिरछी होके घूम रही है, ये घूम रही है, तो ये ये जनरेटर के पैरेलल जब जाएगा तो Parabola बनेगा, ठीक है। तो Parabola की अब बेसिक चीज़ है, तो Parabola होते कैसे, Parabola जनरली ऐसा होता है, है ना। अब आप बोलो सर ये तो बड़ा खतरनाक दिख रहा है, चलो मैं आपको Parabola का एक सीन और दिखा दूं। कहाँ गया भैया, मैंने कहाँ निकाल के रखा था उसको, ये ये Parabola देखो, यहाँ पर Parabola बन रहा है, ये बन रहा है Parabola. और मैंने अभी आपको एसेंट्रिसिटी बताया ना, मैंने आपको एसेंट्रिसिटी बताया। एसेंट्रिसिटी मतलब ये ये जो दोनों है ना, ये साइड और ये साइड का रेशो, ये साइड और ये साइड का रेशो, यहाँ पर हम एसेंट्रिसिटी उसको लेते हैं, ठीक है। Parabola में जनरली एक होती है, Parabola में क्या होती है, Parabola में एसेंट्रिसिटी जो होती है वो एक होती है। देखो Parabola में एसेंट्रिसिटी एक है, एक क्यों है, क्योंकि यहाँ आपको देखने मिलेगा Parabola में ये जो है ना ये वाला पार्ट, ये दोनों इक्वल चल रहे होते हैं, इन दोनों का रेशियो लेना होता है हमको, ये अपॉन ये, ये अपॉन ये लेना होता है, तो ये अपॉन ये दोनों एक जैसा चलता है। देखो इनका रेशियो सेम ही एक ही आएगा, ठीक है ना, दोनों की वैल्यू सेम होती है, इन केस ऐसा कह सकते हैं कि दोनों की वैल्यू सेम है, ठीक है। अब Parabola बनता ऐसा है कि आपने उसको काटा, <clears throat> आपने जो है आ, क्या कहते हैं <clears throat> हमारा जो डबल नेब राइट सर्कुलर कोन है उसको जब आपने जनरेटर के जनरेटर के पैरेलल में ले जाके जब आप किसी प्लेन से इसको काटोगे तो आपको Parabola मिलेगा। अब ये सीन बनता है। अब यहां पर ये एक्स एक्सिस है, ये वाई एक्सिस है, दिख रहा है। अब इस एक्स एक्सिस में ये जो एक्सिस है ये ये बन गया Parabola, ठीक है। अच्छा Parabola आप बोलोगे सर ये एंड नहीं होता क्या? नहीं बेटा, ये जो जाएगा ये इनफाइनाइटली चले जाएगा, ये इनफाइनाइटली जाता है ऐसा, है ना, ये ऐसा कैसा प्रोजेक्टाइल मोशन में हमने देखा है, बॉल जब हम फेंकते हैं तो बॉल गिर जाती है जनरली नीचे, लेकिन ये बॉल जब हम फेंकते हैं तो वो इसी तरह से जाता है, लेकिन ये चलते चले जाएगा ऐसा, ठीक है, <clears throat> ये नीचे नहीं आएगा, पहली बात। दूसरी बात, यहाँ पर इसके अलग अलग कुछ चीज़ें होती हैं। ये एक्सिस ऑफ सिमेट्री इसको बोला जाता है कि भाई ये जो एक्स एक्सिस है, यहाँ पर हमारा जो एक्स एक्सिस होता है ये क्या करता है, इसको दो इक्वल पार्ट्स में डिवाइड कर देता है, सिमेट्री पार्ट हो जाते हैं, है ना। तो ऊपर का पार्ट और ये नीचे का पार्ट, तो ऐसे इसके चार पार्ट बनते हैं, ऐसे इसके चार पार्ट बनते हैं। एक ऐसा बनता है, है ना, एक जो है वो ऐसा कुछ बनता है, है ना, एक जो है वो ऊपर बनता है और एक जो है वो इस तरह से बनता है। तो ऐसे चार पार्ट हमको इसके देखने को मिलेंगे, ठीक है। चार तरह के ये होते हैं। तो पहला वाला ये है जो इधर से आ रहा है और टच कर रहा है, ये कहाँ पर, ओरिजिन को टच कर रहा है, ठीक है। ये इसका फोकस कहलाता है। और ये जो मैंने अभी आपको एसेंट्रिसिटी बताई, ये लाइन जो है, ये लाइन और ये लाइन का जो रेशो होता है, यहाँ पर ये लाइन और ये लाइन इक्वल होती है, ये इसका फोकस कहलाता है। This is called its focus. और ये इसको कोई पॉइंट ले लिया हमने पी, इसको, तो ये पी ए और पी क्यू, ये जो होता है यहाँ पर, ये एक इन दोनों का जो रेशियो होता है उसको हम एसेंट्रिसिटी कहते हैं। अभी हम सबके ऊपर आएंगे, तो मैं आपको बिल्कुल बेसिक से बता रहा हूँ ताकि आपको एक एक चीज़ क्लियर हो जाए। मैंने बहुत सारे इसमें डायग्राम्स लेके रखे हैं, बहुत सारी चीज़ें लेके रखी हैं, एक एक करके सारी ये सारी डेफिनेशन भी आपको मैं फिर से सब बताने वाला हूँ, तो आपको टेंशन लेने की जरूरत नहीं है, है ना। एक लाइन जो वाई एक्सिस के पैरेलल होती है, जितना ये दूर होता है, मतलब यहाँ से ये जो डिस्टेंस अगर ए है, ये डिस्टेंस जो होता है ना बेटा, ये डिस्टेंस अगर ए है तो ये भी डिस्टेंस ए ही होता है। और ये ए डिस्टेंस के इधर जो ये लाइन होती है डायरेक्ट्रिक्स कहलाती है, which is parallel to Y axis, है ना, वाई एक्सिस के पैरेलल होती है। चलो आगे बढ़ते हैं इसके अंदर। चलिए अब इसमें आगे बढ़ते हैं। आगे हमको क्या दे के रखा है, आगे हमको क्या दे के रखा है इसको समझ लेते हैं। अब हमको आगे दे के रखा है definition of the conic section. क्या दे के रखा है, definition of the conic sections and its equation. पहले हम डेफिनेशन की बात करते हैं। देखो बेटा, Conic Section क्या होता है? Conic Section और conic can be defined. Conic section को या कोनिक को हम डिफाइन कर सकते हैं as the locus of the point P. एक point P, the locus of the point P, इसकी बात हो रही है ना, the locus of the point P in the plane such that the ratio of the point P from the fixed point is its the distance of a point P from the fixed point and the distance of a point P from a fixed line. यहां पर एक फिक्स्ड लाइन होती है जिसको हम कहते हैं डायरेक्ट्रिक्स। ये जो होती है फिक्स पॉइंट होती है, जैसे यहां पर ये ए है तो यहां पर भी ये ए है, तो इस पॉइंट से इस लाइन का डिस्टेंस, ये वाला डिस्टेंस और यहाँ से डिस्टेंस, इन दोनों के रेशो के की मदद से ही आप कोनिक को डिफाइन कर सकते हैं। तो कोनिक को कैसे डिफाइन करेंगे? The conic section और conic can be defined as the locus of the point P, okay, the locus of the point P in a plane such that the ratio of a point P, the ratio of a, the ratio of the distance of point P from the fixed point and its distance from the fixed line. मतलब यहाँ पर दो इसकी बात हो रही है, इसको हम फोकस S कहते हैं, है ना, इसको हम फोकस S कहते हैं। तो P S and P M या S P upon P M के रेशो की मदद से हम बताते हैं, और ये हमेशा कांस्टेंट होता है, It is a constant, है ना। अलग अलग चीज़ों में अलग अलग ये कांस्टेंट होता है और इसी को हम कहते हैं एसेंट्रिसिटी। ये जो होता है ना, इसी को हम कहते हैं, ये जो होता है ना, इसी को हम एसेंट्रिसिटी कहते हैं, ई कहते हैं, ठीक है। तो इसी को यहाँ पर बोला गया, इसकी डेफिनेशन को कैसे बोलेंगे, the conic section और conic can be defined as the locus of the point P, okay, as the locus of the point point P in the plane such that the ratio of a point P from the fixed point and the the ratio of the the ratio of the distance of a point P from the fixed point and the distance of a point P from the fixed line, okay, it is a constant. ये कांस्टेंट है, ये कांस्टेंट। और यहाँ पर फिक्स पॉइंट जो होता है वो फोकस होता है और जो फिक्स लाइन होती है वो डायरेक्ट्रिक्स होती है। यहाँ पर वही चीज़ आपको आगे दिखाई गई है। अब देखो यहाँ पर आपको बताऊं मैं कि ये Parabola मैंने लेकर रखा है। एक्चुअली Parabola में क्या होता है ना, Parabola ये जो मैंने अभी आपको बताया, Parabola में क्या होता है कि ये जो लाइन और ये होता है ना, Parabola के अंदर ये जो सीन होता है, ये पीएम और ये Parabola के अंदर ई हमेशा वन होता है, मतलब यहाँ पर एसपी और पीएम जो होते हैं ना इक्वल होते हैं Parabola में। अभी आगे आएगा ये, हम इसको देखेंगे, ये डिस्टेंस और ये डिस्टेंस सेम होता है Parabola में। अब बोलोगे सेम कैसे होता है, देखो अगले डायग्राम जब आएगा ना, अगला जो ग्राफिक्स है उसकी मदद से आपको समझ में आएगा कि ये डिस्टेंस सेम सेम चल रहा है। देखो ये डिस्टेंस सेम सेम चल रहा है, ये जैसे जैसे देखो दूर जाएगा ये डिस्टेंस, ये और ये डिस्टेंस, यहाँ जो ये पॉइंट है ना, ये रोटेट वाला होने वाला पॉइंट जो है ये पॉइंट पी है, है ना, और यहाँ पर एस लिखा होना चाहिए, ये एस है बेटा, और ये जो रोटेट हो रहा है ये पॉइंट पी है, तो ये पॉइंट पी और ये जो लाइन दिख रही है यहाँ पर डायरेक्ट्रिक्स है। अब देखो इसको दिखा के रखा है, यहाँ देखे रखा है conic section. A conic section or conic can be defined as the locus of the point P in the plane such that the ratio of the distance of a point P from the fixed point to its distance from the fixed line is constant. तो यहाँ बोलता है कि जो फिक्स पॉइंट है, फिक्स पॉइंट को हम फोकस कहते हैं। मैंने आपको कहा कि ये फोकस होता है, देखो पिछली लाइन में बताया मैंने कि ये फोकस है। फिक्स पॉइंट जो है उसको एस से डिनोट करते हैं, फोकस है। और फिक्स लाइन जो है, the fix line, fix straight line is called the directrix of the conic section. Directrix क्या होती है? डायरेक्ट्रिक्स क्या होती है भैया? देखो जितने दूर यहां से ये वर्टेक्स है इसका, यहां से जितनी दूर फोकस होता है उतनी ही दूर ये इधर बनती है। अगर ये है ए तो ये माइनस ए आएगा इधर, लेकिन इनका डिस्टेंस ए और ए मिलकर टू ए हो जाता है। फोकस से इसका डिस्टेंस टू ए होता है। तो डायरेक्ट्रिक्स क्या होती है? ये डायरेक्ट्रिक्स होती है। डायरेक्ट्रिक्स और क्या होती है? वाई एक्सिस के पैरेलल होती है। ये क्या होती है? वाई एक्सिस के पैरेलल होती है, ठीक है। यहां पर अच्छा और क्या बोल के रखा है? S is the focus, P is any point on the conic section and segment P M is the length of the perpendicular from point P. Segment P M क्या है? Length of the perpendicular from point P. अब यार वो जो डायग्राम था ना वो यहाँ पर होना चाहिए था, तो मैं यहाँ पर इसको पीछे फिर से बता देता हूँ कि ये जो है सेगमेंट पी एम है, हम्म, ये length of the perpendicular from directrix, ये पॉइंट पी का, पी का डिस्टेंस है, है ना, द डिस्टेंस ऑफ पी, यहाँ ऐसा लिखना चाहिए, ये पी एम, ये क्या है, distance of point P, okay, from directrix, from, from directrix, ठीक है। और ये आ गया इधर, इधर बढ़ जाते हैं आगे, ये वही चीज़ है। हम्म, यहाँ पर ये क्लियर हो गया होगा आपको। अब मुझे लगता है कि अब सारे कॉन्सेप्ट्स आपके यहाँ पर क्लियर हो गए होंगे। इसमें अभी कुछ ऐसा कुछ नया कुछ नहीं है, वही की वही लाइन। अच्छा ये देखो मैंने लिख के रखा है यहाँ पर, है ना। फिर से रिपीट कर देता हूँ जो मैंने आपको बताया है, है ना, जो मैंने आपको बताया उसको फिर से रिपीट कर देता हूँ कि भैया यहाँ पर ये फोकस है जिसको हम एस से डिनोट करते हैं, ये पी एस, ये पी एस और ये पी एम, ये पी एम का रेशियो हमेशा कांस्टेंट होता है जिसको हम एसेंट्रिसिटी कहते हैं। अच्छा, इसके अंदर ये रेशियो जो होता है वो एक होता है, P S upon P M जो होता है ना बेटा, ये इसके अंदर एक होता है, किसके अंदर, parabola के अंदर। ओके, तो ये आपकी conics की डेफिनेशन, Conic Section और कोनिक कैन बी डिफाइंड। यहाँ conics की डेफिनेशन है, यहाँ पर ये फोकस की डेफिनेशन है। Fix point is called a focus and of the conic section and denote by S, and the fix straight line is called the directrix of the conic section denoted by D. Okay, यहाँ पर एस जो है, S is the focus, P is the any point on this. S क्या है, एस फोकस है, पी कोई पॉइंट है, और इनका डिस्टेंस, इनका डिस्टेंस एसेंट्रिसिटी कहलाता है, वो कांस्टेंट होता है, और parabola के अंदर ये एक होता है। इसका क्लियर क्लियर मतलब है कि parabola के अंदर पी एस और पी एम ये इक्वल होता है, या इसको S P and P M लिखा हुआ है, ठीक है। एस पी मतलब ये Focal Distance है, इनका दोनों का बीच का डिस्टेंस, ये Focal Distance कहलाता है। ये आएगा अभी आगे, ये भी आएगा, वो भी मैं आपको बताता हूँ, ठीक है। मतलब देखो बहुत डिटेल में मैं जा रहा हूँ, बहुत धीरे धीरे बता रहा हूँ, उसका कारण ऐसा मैं जानता हूँ कि वीडियो बड़ा होने वाला है, लेकिन भैया काम समझ में आना चाहिए, ठीक है। अब आगे हम करते हैं एक्सिस, ठीक है दोस्तों। अब आगे हम आते हैं इसके अंदर अगला जो पार्ट है वो है इसके एक्सिस से रिलेटेड। जी हाँ, कि एक्सिस क्या होता है, मैंने अभी भी आपको इसके पहले भी बताया कि एक्सिस वो होता है कि जो parabola को दो इक्वल सिमेट्रिकल पार्ट में जो उसको डिवाइड कर देता है, लाइक this, कि जो एक्स एक्सिस है ना, तो ये एक्सिस ऑफ सिमेट्री कहलाती है। A line about which the conic section, a line about which the conic section is symmetric is called the axis of conic symmetry. तो एक्सिस ऑफ कोनिक सिमेट्री ये है, एक्सिस ऑफ सिमेट्री जो होगा हमारा, ये हमारा होगा दैट इज एक्स एक्सिस, इसको हम एक्सिस ऑफ सिमेट्री ऐसा बोलेंगे। मतलब जब भी आपको बात आएगी कि Conic Section या parabola का, parabola का जो एक्सिस ऑफ सिमेट्री क्या है, तो that will be X axis. अब वो डिपेंड करेगा कैसा है ना, अगर parabola ऐसा है तो एक्स एक्सिस, अगर parabola ऐसा है तो भी एक्स एक्सिस, अगर parabola ऐसा है तो वाई एक्सिस, अगर parabola ऐसा है तो फिर वाई एक्सिस, है ना। डिपेंड करेगा कि उसका, उसका मुंह किधर है, है ना, जिस तरह उसका मुंह होगा। अच्छा एक और बात, क्या हर बार ही एक्सिस ऑफ सिमेट्री ही जो होगा, आ, आ, मतलब एक्सिस ऑफ सिमेट्री जो होगा वो एक्स एक्सिस होगा या वाई एक्सिस होगा, इसके अलावा कुछ हो सकता है? हो सकता है कि अगर कोई parabola इस तरह से हवा में इधर बन जाए, ऐसा बन जाए, वो आपको ट्वेल्थ में देखने को मिलेगा ये सब चीज़ें, ठीक है। तो ऐसा भी हो सकता है, लेकिन हाँ वो चीज़ें हम आगे देखेंगे, ठीक है। वो कंडीशंस बनेगी जब जेईई में आप ऐसे क्वेश्चंस करोगे तब आपको उस कंडीशन में हो सकता है कि अभी यहाँ देखा जाए तो यहाँ ये सेंटर इसका ओरिजिन है, लेकिन ये यहाँ पर हो सकता है कि ये इधर कहीं भी बने, है ना। ये वर्टेक्स इसका क्या है, ओरिजिन, जहाँ पर ये क्रॉस कर रहा है, वही चीज़ आगे है। वर्टेक्स क्या होता है, the point, the point of the intersection of a conic section with its axis of symmetry is called a vertex. मतलब जहां पर conic section axis of symmetry को इंटरसेक्ट करता है, जहां पर वो काटता है उसको, जहां उसको काटता है वो पॉइंट कहलाता है, that is called the vertex of the conic section, vertex of the parabola. यहां पर ये ये वर्टेक्स होगा, यहां पर ये वर्टेक्स होगा, यहां पर ये वर्टेक्स होगा, यहां पर, इन सभी केसेस में जो वर्टेक्स है वो जीरो जीरो है। इन सभी केसेस में जो वर्टेक्स है वो जीरो जीरो, क्योंकि भले ही वो X axis, axis of symmetry X हो या वाई हो, वर्टेक्स जो होगा अभी इस कंडीशन में हम जो पढ़ रहे हैं उसमें सब जगह जो ये होने वाला है, वर्टेक्स होने वाला है, वो जीरो जीरो ही होने वाला है, ठीक है। और यहाँ पर हमारी अभी जो हम पढ़ रहे हैं उसमें जो एक्सिस ऑफ सिमेट्री है या तो वो एक्स एक्सिस होगी या फिर वो वाई एक्सिस होगी। चलो बढ़ते हैं आगे, इसके अंदर और आगे क्या देके रखा है, तो अगला जो पार्ट है वो है Focal Distance. या Focal Distance किसको बोलते हैं, बोलते हैं तो the distance of a point on the conic section from the focus is called the focal distance. कोई एक पॉइंट का फोकस से जो डिस्टेंस होगा वो Focal Distance होगा। लाइक मैं अगर यहाँ पर पी एस फोकल को मैं इसको इसने यहाँ एफ दे के रखा है फोकस को, हम इसको एस ले लेते हैं फॉर फॉर द टाइमिंग, क्योंकि हमारी बुक में एस दे के रखा है। तो अगर एस यहाँ पर जो फोकस जो है वो ए जीरो है और आपको पी एस निकालना है, तो पी एस कैसा होगा, पी एस होगा अंडर रूट में, हम फार्मूला क्या है हमारा भाई, इसके ये एक्स वन वाई वन ले लो और ये एक्स टू वाई टू ले लो, तो ये क्या होगा, ये होगा x minus a, x minus a का होल स्क्वायर और y माइनस जीरो का होल स्क्वायर। तो ये पी एस क्या हो जाएगा, पी एस हो जाएगा अंडर रूट में x minus a whole square plus y square. ये आपकी जो टेक्स्ट बुक है, आपकी टेक्स्ट बुक में इस चीज़ को दे के रखा है। अगर आप चेक करते हैं तो it is given that focal distance, ये जो दे के रखा है आपको, it is on the page number page number page number page number page number 143। ये 143 पे आपको दे के रखा है कि Focal Distance ये होता है। अच्छा, इसमें एक और बात ध्यान रखो कि यहाँ पर जो Parabola होता है, Parabola के अंदर ये जो डिस्टेंस होता है फ्रॉम द डायरेक्ट्रिक्स, ये क्या है, ये डायरेक्ट्रिक्स है, ये डायरेक्ट्रिक्स है। अगर ये ए, इसका भाई ए जीरो है ना, मतलब ये इतना ए है तो ये भी इधर आएगा, ये माइनस ए होता है, लेकिन इनका दोनों का टोटल कितना होता है, ये फोकस से डायरेक्ट्रिक्स का डिस्टेंस अगर देखा जाए तो वो दो ए होता है, वो अपन आगे करेंगे करेंगे। तो ये जो डिस्टेंस होता है ना, Focal Distance जो होता है, वो मैंने निकाला पी एस, लेकिन ये पी एस जो है वो पी एम के इक्वल होता है। पी एस जो है, P S equal to P M होता है, किसमें, किसमें, Parabola में। Parabola में ये दोनों इक्वल होते हैं, ओके। और इसी के कारण इन दोनों के रेशियो को ही अपन क्या बोलते हैं, एसेंट्रिसिटी। मैंने इसके पहले आपको बताया एसेंट्रिसिटी इसको बोलते हैं, इनके रेशियो को, और वो एक होता है। ई की वैल्यू यहाँ पर क्या होती है, यहाँ पर ई की वैल्यू जो होती है वो एक होती है, ठीक है। तो यह Focal Distance आप पी एस निकाला। अब आप बोलोगे सर मुझे तो पी एम भी निकालना, तो पी एम एम के कोऑर्डिनेट क्या होंगे वो मैं आपको आगे पूरा बताता हूँ, क्योंकि अभी अपने को जब इक्वेशन निकालनी तो आपको समझ में आएगा। तो ये पी एस है, ये Focal Distance. अब ये पॉइंट कुछ भी हो सकता है, दिस पॉइंट में भी एनीथिंग एल्स, कहीं पे भी लेंगे हम, लेकिन वो फोकस से उसका डिस्टेंस हमको लेना होगा, ठीक है ना। चलो आगे बढ़ते हैं इसके अंदर, इसके अंदर हम आगे बढ़ते हैं, अगले पॉइंट पे आते हैं। यहाँ हमको अगली कंडीशन दे के रखी है, ये बोलता है कि Focal Chord, Focal Chord क्या होगी कि भैया chord of a conic section passing through the focus, जो फोकस से होके जाए, मतलब ये फोकस है तो ये लाइन ऐसी चली गई, ये ऐसी चली गई, ये ऐसी चली गई, तो जितनी भी कॉर्ड जो है वो फोकस से होके जाएगी, जितनी भी कॉर्ड जो है वो फोकस से होके जाएगी, they all are called a focus chord, focal chords, उनको हम कहेंगे Focal Chord, जो फोकस से होके जाए। और Latus Rectum क्या होता है, ये बोलता है कि latus rectum, focal chord of a conic section which is perpendicular, okay, which is perpendicular to the axis of symmetry. मतलब Focal Chord होगी वो, मतलब कि ऐसी कॉर्ड होगी जो जो फोकस से होके जाएगी, लेकिन वो एक्सिस ऑफ सिमेट्री पर परपेंडिकुलर होगी। तो इसको थोड़ा सा ये डायग्राम के अंदर आपको ज़्यादा अच्छे समझ में आएगा कि ये जो है यहाँ पर ये फोकस दे के रखा है एस, तो ये जो लाइन है ये Focal Chord है, है ना, ये वाली जो लाइन है ये भी Focal Chord है। कौन सी वाली, देखो बेटा, या एक मिनट, ये जो है जो फोकस से होके जा रही है ये Focal Chord है, और ये जो परपेंडिकुलर, ये जो परपेंडिकुलर आ रही है, ये जो परपेंडिकुलर आ रही है, इसको हम कहेंगे, जो परपेंडिकुलर आ रही है उसको कहेंगे Latus Rectum. Latus Rectum और Focal Chord में थोड़ा सा अंतर है, वो समझ लो जरा। Latus Rectum और Focal Chord में जरा सा अंतर है भाई। वो कॉर्ड जो फोकस से होके जाए, वो कॉर्ड, सॉरी, वो कॉर्ड, एक मिनट रुकना, हाँ, वो कॉर्ड जो फोकस से होके जाए और एक्सिस ऑफ सिमेट्री पर परपेंडिकुलर हो, तो वो Latus Rectum कहलाती है। Latus Rectum और Focal Chord दोनों में क्या डिफरेंस है, क्या डिफरेंस है? Focal Chord वो जो फोकस से होके जाए, Focal Chord क्या होती है, जो फोकस से होके जाए, मतलब कि ये जितनी लाइन फोकस से होके जाएगी जितनी भी कॉर्ड्स फोकस होकर जाएगी वो सारी Focal Chord होगी, लेकिन वो कॉर्ड जो फोकस के ऊपर, लेकिन वो कॉर्ड जो फोकस के ऊपर परपेंडिकुलर होगी, जो परपेंडिकुलर होगी, जो ऐसी होगी, फोकस से तो जाएगी, Focal Chord तो होगी वो। <clears throat> Latus Rectum एक Focal Chord भी होता है, लेकिन वो परपेंडिकुलर होता है एक्सिस ऑफ सिमेट्री के ऊपर, तो यहां पर वो परपेंडिकुलर बनेगी। तो दोनों में अंतर समझ लो, Focal Chord वो जो फोकस से होके जाए, और Latus Rectum वो, Latus Rectum एक Focal Chord होती है, Latus Rectum एक Focal Chord होती है जो फोकस से फोकस, जो एक्सिस ऑफ सिमेट्री के ऊपर परपेंडिकुलर होती है। हम जानते हैं ना कि यार कॉर्ड तो सर्कल में हमने देखी है, हमने कॉर्ड देखी है सर्कल के अंदर, ये सब कॉर्ड होती है, लेकिन जो सेंटर से होके जाती है हम उसको डायमीटर कहते हैं। बिल्कुल उसी तरह से जो सेंटर के ऊपर से जाती है उसको हम डायमीटर कहते हैं, है ना। वो कॉर्ड ही होती है, बट वो बिगेस्ट कॉर्ड होती है। तो यहाँ पर भी कॉर्ड ही होगी, फोकस से होके जाएगी कॉर्ड ही होगी, लेकिन फोकस से होके जाएगी और एक्सिस ऑफ सिमेट्री के ऊपर परपेंडिकुलर होगी, उसको हम कहेंगे Latus Rectum. दोनों में नाम ध्यान रखना है ना, बड़े खतरनाक नाम दिए है ये, है ना। ऐसे ऐसे नाम है कि जैसे अब जैसे जो डॉक्टर बनते हैं वो उस तरह के नाम सीखते हैं, जो मैथ्स वाले आते हैं वो इस तरह के नाम सीखते हैं, है ना। तो उसमें ज़्यादा टेंशन लेने की जरूरत नहीं है कि अरे क्या नाम दे के रखा है। तो यहाँ पर हमको देख ये दे के रखा है कि भैया ये जो लाइन है ये Focal Chord है, ये जो लाइन है ये वाली लाइन, इसको मैं इरेज करता हूँ, इसने हमको यहाँ बता के क्या रखा है कि ये जो लाइन है ये Focal Chord है, ये वाली Focal Chord है, ये जो जा रही है, लेट्स इसका नाम ए बी दे देते हैं, और ये इसका नाम अपन क्या कर देते हैं, पी क्यू कर देते हैं, इसका नाम हम पी क्यू कर देते हैं। तो यहाँ पर ए बी क्या है, यहाँ पर ए बी जो है वो Focal Chord है, ए बी क्या है, Focal Chord है। और पी क्यू क्या है भैया, पी क्यू जो है, पी क्यू क्या है, वो जो है वो फोकस से तो जा ही रही है, लेकिन वो परपेंडिकुलर है एक्सिस ऑफ सिमेट्री के ऊपर, एक्सिस ऑफ Parabola है लिखा है, तो एक्सिस ऑफ Parabola के ऊपर वो परपेंडिकुलर होती है, है ना। जो फोकस से होके जाने वाली कॉर्ड को Focal Chord बोलेंगे, और फोकस से होके तो जा रही है लेकिन एक्सिस ऑफ सिमेट्री के ऊपर वो परपेंडिकुलर हो तो वो Latus Rectum कहलाती है। ये दो नाम ध्यान रखना। अगली कंडीशन पे आते हैं centre of conic. Centre of conics क्या होता है? The point which bisects every chord of the conic section, conics passing through it. जितनी भी कॉर्ड्स conic section में होके जाए, ऐसे पॉइंट से जाए जो पॉइंट इनको सारी कॉर्ड्स को बाइसेक्ट कर डाले, ठीक है ना। जैसे मैं कहता हूं कि सेंटर से होने वाले जाकर सर्कल के अंदर जो सेंटर से जितने भी हम डायमीटर जाते हैं तो बाइसेक्ट करते हैं उसको, तो वैसे अब इसका सेंटर निकालना हम आपको सिखाएंगे। तो कोनिक के अंदर क्या बोलेंगे, सेंटर क्या होगा, the point which bisects the every chord. Her chord को जो पॉइंट बाइसेक्ट करता है, हर कॉर्ड को जो पॉइंट बाइसेक्ट करता है उसको बोलते हैं सेंटर ऑफ कोनिक, ठीक है। और द पॉइंट विच, उसी को बोले, मैं फिर से डेफिनेशन रिपीट करता हूं, the point which bisects every chord of the conic is called the centre of the conic. Okay, इसको हम निकालना सिखाएंगे आपको। आगे आते हैं Duble Ordinate. Duble Ordinate क्या होता है?
Duble Ordinate देखो, Latus Rectum और Duble Ordinate और Focal Chord, ये तीन रिश्तेदार हैं यहां पर, ये तीन रिश्तेदार, तीनों रिश्तेदारों के नाम समझ लो जरा, तीनों रिश्तेदार के नाम समझ लो। पहली है Focal Chord, पहली क्या है, पहला नाम है Focal Chord, पहला है Focal Chord. दूसरा है Latus Rectum, है ना, दूसरा क्या है, Latus Rectum है, यहां पर देख सकते हैं आप, है ना, Latus Rectum, ठीक है। और तीसरा है Duble Ordinate, तीसरा क्या है, Duble Ordinate. अब यार बोलोगे ये क्या बना है। पहली बात, Focal Chord वो जो फोकस से होके जाए, कहां से जाए, passing from focus, passing from focus, जो फोकस से होके जाती है वो Focal Chord होती है। अब Latus Rectum क्या होती है, Latus Rectum एक Focal Chord होती है, Latus Rectum एक Focal Chord होती है, बट Latus Rectum जो होती है वो परपेंडिकुलर होती है एक्सिस ऑफ सिमेट्री पर। और Latus Rectum एक Focal Chord होती है, क्या होती है, ये Focal Chord भी होती है, Latus Rectum एक Focal Chord भी होती है और वो यहां से जाती है। और Duble Ordinate क्या होता है, Duble Ordinate एक कॉर्ड होती है, Focal Chord नहीं होती। Duble Ordinate क्या होती है, एक कॉर्ड होती है, बट वो परपेंडिकुलर होती है एक्सिस ऑफ सिमेट्री पर, लेकिन वो कहीं भी हो सकती है, एक्सिस ऑफ सिमेट्री पर परपेंडिकुलर होती है, कहीं भी होती है। डेफिनेशन देखो, a chord passing through any point on the conic and perpendicular to the axis is called a double ordinate. तीन रिश्तेदार, Focal Chord, वो कॉर्ड जो फोकस से होके जाए, पहली बात उसको Focal Chord. दूसरी बात Latus Rectum, वो कॉर्ड जो फोकस से होके जाए पर एक्सिस ऑफ सिमेट्री पर परपेंडिकुलर हो। तीसरी बात लेट Duble Ordinate, वो कॉर्ड जो एक्सिस ऑफ सिमेट्री पर परपेंडिकुलर हो पर वो किधर से भी जाए, वो किधर से भी जाए, दूसरी जगह कहीं से भी जा सकता है। तो देखो यहाँ पर Duble Ordinate क्या है, ये यहां पर देखे रखा है Duble Ordinate, ये कॉर्ड है, ये कॉर्ड है, फोकस से जाने वाली Focal Chord है, ये परपेंडिकुलर है तो ये Latus Rectum है, ये Latus Rectum है और ये Duble Ordinate है, ये एक्सिस ऑफ parabola है, ये उसका वर्टेक्स है। सारे पार्ट हो गए। देखो ये डायरेक्ट्रिक्स है, ये डायरेक्ट्रिक्स है, सारे रिश्तेदार देख लो, ये जो है ये, ये सारे रिश्तेदार है, डायरेक्ट्रिक्स है, ओके, ये जितने डिस्टेंस पे होता है उतना डिस्टेंस पे ये भी लेते हैं, ठीक है। ये जो है ये Focal Chord है, ये पीक्यू क्या है, पीक्यू Latus Rectum है, पीक्यू Latus Rectum है, ये Duble Ordinate है क्योंकि ये भी परपेंडिकुलर है, ये भी परपेंडिकुलर है, फोकस से जा रहा है तो फोकल, ये ये कॉर्ड है, ये सिर्फ और सिर्फ ये कॉर्ड है, this one is chord, ये कॉर्ड है, और ये एक्सिस ऑफ parabola है, इसको हम क्या कहते हैं, ये इसका वर्टेक्स है, ठीक है। ये क्या कहलाता है? पीएस। पीएस कहलाता है Focal Distance. पीएस क्या कहलाता है? Focal Distance, ठीक है। और ये, ये डिस्टेंस और ये यहां से इसका डिस्टेंस सेम होता है। अब हालांकि ये डायग्राम मैंने अलग बना के रखा है तो थोड़ा ये नहीं दिखेगा, ठीक है। तो ये सारे बेसिक कॉन्सेप्ट्स आपको धीरे धीरे समझ में आ रहे होंगे। पर देखो यार, ये वीडियो ना बड़े होते हैं, इन वीडियोस को थोड़ा समझना बहुत ज्यादा जरूरी होता है। Definition of Parabola क्या है? तो parabola is the locus of the point in the plane equidistance from the fixed point and a fixed line in that plane, and the fixed point is called a focus and the fixed straight line is called a directrix. तो Parabola की डेफिनेशन हमको हमारी बुक में देके रखी है कि Parabola क्या है? Locus of the point, collection of all those points, collection of all those points, all those points कि जब हम यहां पर the collection of all those point, ये क्या बोलता है, शब्द क्या बोल रहा है? Locus of the point in the plane equidistance from the fix point and fix line. Fix point focus होता है, फिक्स पॉइंट फोकस होता है, फिक्स लाइन डायरेक्ट्रिक्स होती है, फिक्स लाइन डायरेक्ट्रिक्स होती है। इसको समझने के लिए मैं आपको ये अगर बता दूं, ये वाला एनिमेशन जो मैंने अभी इसके पहले भी आपको बताया, ये वाला जो एनिमेशन है, ये एनिमेशन बताता है आपको कि यार हाँ ये चीज जो है ये बिल्कुल क्लियर क्लियर है। एक मिनट रुकना, एक मिनट रुकना, कुठं गेला? हाँ, ये बता रहा है कि Parabola की अगर डेफिनेशन बोली जाए तो Parabola बोलता है अ conic section. A parabola is a locus of a point, is a locus of a point which is, which is the ratio of, which is the ratio of the, uh, the ratio of the fixed point and fixed line is equal. Okay, conic section में यही होता है, ठीक है। Conic section में क्या होता है? फिक्स पॉइंट। फिक्स पॉइंट हम किसको बोलते हैं? फिक्स पॉइंट हम इसको बोलते हैं फोकस को, और फिक्स लाइन क्या होती है? डायरेक्ट्रिक्स होती है। तो Conic Section की डेफिनेशन आप सबको क्लियर हो गई होगी, मुझे नहीं लगता कि अब इसमें किसी को कोई डाउट है। फिर से एक बार रिपीट कर देता हूं कि Parabola क्या है? Parabola is a locus of the point, locus of the point है in the plane and equidistant, equidistant from the fix point and fix line. Parabola is a locus of a point which is equidistant from the fixed point and fixed line, fixed point and fixed line, equidistant from fixed point and fixed line, equidistant from fixed point and fixed line. इन दोनों का डिस्टेंस सेम होता है, मतलब ये वाला डिस्टेंस और ये वाला डिस्टेंस सेम होगा, इस बात का ध्यान रखना है ना। और ये हमेशा सेम होगा तो फिर क्या होगा? फिर आप लिखोगे कि S P is equal to P M, तो आप लिखोगे S P upon P M जैसे किया तो ये वन आ जाएगा, और इसी को कहते हैं एसेंट्रिसिटी। चलो आगे आते हैं, ज्यादा लंबा नहीं इसमें करने की जरूरत नहीं है, आगे बढ़ जाते हैं, नहीं तो आप परेशान हो जाओगे। हम्म, अब ये है यहाँ पर कंडीशंस, यहाँ पर y square is equal to four x, ये पहली कंडीशन है।
पहला वाला ये टाइप है, हम्म, standard equations of the parabola. तो पहली स्टैंडर्ड इक्वेशन क्या है, y square is equal to four x. ये किधर से आई मैं निकाल के बताने वाला हूं, चिंता मत करो, ये मैं आपको निकाल के बताने वाला हूं, इसको हम प्रूव करने वाले हैं, तो आपको टेंशन लेने की जरूरत नहीं है, ठीक है। अब यहां अगर देखते हैं, यहां अगर देखते हैं तो यहां मेन चीज क्या है, हम्म, यहां ये, ये वाई एक्सिस है, ये वाई एक्सिस है और ये एक्स एक्सिस है, और ये वर्टेक्स क्या है, ये जीरो जीरो से होके जा रहा है, यहां पर वर्टेक्स जीरो जीरो से होके जा रहा है। तो जब ऐसा मूव होगा तो इक्वेशन होगी y square is equal to four x, और जब इधर से जाएगा तो y square is equal to minus four x. ऐसा होगा तो फोकस ए जीरो होगा और डायरेक्ट्रिक्स जो होगी वो कहां होगी, अगर ए से जा रहा है तो ये भी ए ही होता है, लेकिन ये माइनस ए होता है। तो यहां पर क्या है, x is equal to minus a है, x is equal to minus a, तो माइनस ए को जब मैं इधर लाऊंगा तो ये x plus a is equal to zero हो जाएगा। तो ये इक्वेशन बन जाएगी, this will be the equation of directrix, ये इक्वेशन हो जाएगी आपकी डायरेक्ट्रिक्स की। और यहां पर क्या होगा, यहां उल्टा होगा, डायरेक्ट यहां पर x is equal to a आने वाला है, तो x is equal to a आएगा तो ये इधर आएगा x minus a is equal to zero. तो यहाँ इक्वेशन ऑफ डायरेक्ट्रिक्स क्या है, यहाँ इक्वेशन ऑफ डायरेक्ट्रिक्स जो है वो x माइनस ए है। यहाँ फोकस बदल जाएगा माइनस ए जीरो, यहाँ पर फोकस ए जीरो है, कंडीशंस बदल जाएगी ना, इधर का उधर हो जाएगा, उधर का इधर हो जाएगा। वैसे ही ये दो टाइप है इसके अंदर, दो पर्टिकुलर इक्वेशन है, y square is equal to four x बोला तो राइट साइड में बनाना, राइट साइड में, और y square is equal to minus four x बोला तो लेफ्ट साइड में बनाना इधर, ठीक है। फिर उसके बाद में इसकी दो अलग इक्वेशन है, तो ऊपर और नीचे बनता है। जो ऊपर बनेगा तो y square is equal to four b y होगा, क्योंकि यहाँ फोकस बदल जाएगा। यहाँ पहले उधर फोकस ए जीरो था, ये जीरो बी आएगा, ये जीरो बी आएगा तो ये अगर बी है तो ये भी बी होगा, लेकिन ये माइनस का बी है, तो यहाँ y is equal to minus b है। तो जब y is equal to minus b होगा तो इसको हम इधर लाएंगे तो y plus b is equal to zero आने वाला है। तो ये क्या होगा, ये होगा इक्वेशन ऑफ डायरेक्ट्रिक्स, ये होगा equation of directrix and this will be the equation of directrix. This, ये जो डायरेक्ट्रिक्स यहाँ पर डी दे के रखी है, फोकस क्या है यहाँ पर, जीरो बी है। ओरिजिन सॉरी वर्टेक्स जो होता है वो ओरिजिन ही होता है, वर्टेक्स जो होता है ओरिजिन ही होता है। ये ऊपर से जा रहा है, ये ऊपर से जा रहा है तो जीरो बी, इसके लिए फोर बी वाई, और जब नीचे से जाएगा तो ये फोकस देखो जीरो बी है तो ये जीरो माइनस बी हो जाएगा, या वाई प्लस बी है तो ऊपर से जाने वाले डायरेक्ट्रिक्स y, y minus b हो जाएगी। उधर, उधर ऐसा था कि अगर ऐसा था तो हमारा equation of directrix x plus a था, और जब ऐसा आया तो equation of directrix a minus x minus a आया था, x, x plus a is equal to zero, x minus a is equal to zero, और यहां पर कंडीशन बदल जाएगी। तो ये अलग अलग चार स्टैंडर्ड फॉर्म है, बहुत सिंपल है बेटा, बहुत ईजी है, आप आराम से इसको कर सकते हो। चलिए बढ़ते हैं आगे, इसके अंदर आगे क्या देके रखा है, आइए दोस्तों अब आगे आते हैं parabola के अंदर, और यहां पर हमको देके रखा है Standard Equation of Parabola. ये आपको पेज नंबर 142 के ऊपर देके रखा है। बोलो सर अब ये इतना सारा क्या है, मेरे तो पल्ले नहीं पड़ रहा है। घबराओ नहीं, मैं तुम्हारे साथ हूं, क्यों डरते हो। हम इसको एक अलग तरीके से करते हैं। कुछ चीज़ें यहाँ जो लिख के रखी है इसको ऐसे ही रहने दो, मैं आपको यहाँ पर ये सारी चीज़ें समझाने की कोशिश करता हूँ। और ऑलरेडी तुम जानते हो कि ये हमारा फोकस है। एफ क्या है? एफ हमारा फोकस है, ये हमारा फोकस है, ये हमारा पॉइंट पी है। हमें ये पता है कि पीएम और एसपी यहां पर इक्वल होते हैं। ये क्या है? ये हमारी डी मतलब ये डायरेक्ट्रिक्स है। ये क्या है? ये डायरेक्ट्रिक्स है, ठीक है ना। उसके बाद में ये हमारा वर्टेक्स है, ये हमारा वर्टेक्स है। हम जानते हैं कि इसका इक्वेशन क्या है, y square is equal to four x. पर भैया आया कहां से, ये किधर से लाया आप सर? तो लेके आते हैं। यहां पी के कोऑर्डिनेट देके रखे एक्स वाई, मतलब ये परपेंडिकुलर तो डेफिनेटली यहां पर जो है, यहां पर एक्स की, एक्स का कोऑर्डिनेट इस लाइन के ऊपर क्या है, इस लाइन के ऊपर एक्स का कोऑर्डिनेट माइनस ए है और वाई का कोऑर्डिनेट तो वाई ही होगा। तो एम के कोऑर्डिनेट क्या हो गए, एम के कोऑर्डिनेट हो गए माइनस ए वाई। अब हम जानते हैं कि ये parabola के अंदर जो distance of a point from the focus and distance of a point from the line they are equal. Parabola में क्या होता है कि एसपी जो होता है वो पीएम के इक्वल होता है, एसपी जो होता है वो पीएम के इक्वल होता है, होता नहीं होता है तो शुरू से चार चार बार चिल्ला के बता रहा हूं मैं। तो अगर ये इक्वल होता तो मुझे इनका डिस्टेंस निकालने दो। इनका डिस्टेंस क्या होगा, अंडर रूट में अगर मैं इसको एक्स वन वाई वन और एक्स टू वाई टू ले लूं तो एक्स माइनस ए का whole square, x minus a का whole square plus y minus zero का होल स्क्वायर, ये हो गया y माइनस जीरो का होल स्क्वायर। और मेरा पीएम का वैल्यू क्या है, मेरा पीएम का यहां पर वैल्यू क्या आएगा, पीएम मतलब x y and minus a and y, तो एक्स माइनस माइनस ए, तो ये एक्स प्लस ए का होल स्क्वायर हो जाएगा। होगा नहीं होगा भैया? मेरे ये एक्स है, चलो ऐसे नहीं जमता तो ऐसे करो, एक स्टेप और अपन बढ़ा के लिख देते, कुछ बिगड़ता वाला नहीं है। ऐसे लिखो एक्स माइनस माइनस ए का whole square and y minus y का होल स्क्वायर। ये हमारा पहला काम हो गया। हम्म, हमको ये देके रखा होता है कि ये जो लाइन है P S, distance of a point from the focus and distance of the of a point from the line is equal in the parabola. तो अब इक्वल है तो उसको हम उस तरह से ट्रीट करते हैं, इक्वल है तो हम उसको उस तरह से ट्रीट करते हैं। चलो यहां क्या होगा, दोनों साइड में स्क्वायर है, स्क्वायर रूट है, तो यहां ले लो स्क्वायरिंग ऑफ बोथ साइड्स, यहां ले लो स्क्वायरिंग ऑफ बोथ साइड्स, फिर क्या होगा, यहाँ के दोनों साइड के स्क्वायर्स जो है, स्क्वायर रूट जो है वो हट जाएंगे। अब अगर स्क्वायर रूट हट जाते हैं बच्चा, तो हम क्या लिखेंगे यहाँ पर, तो हम ये लिख देंगे भैया ये x माइनस ए का होल स्क्वायर है, ये जो है ये x माइनस ए का होल स्क्वायर है और ये y स्क्वायर है। यहाँ आएगा, ये आएगा x प्लस ए का होल स्क्वायर आएगा और ये जीरो का स्क्वायर आएगा। अब इसको मैं खोल लेता हूँ, अब मैं यहाँ पर फार्मूला लगा लेता हूँ, तो फार्मूला क्या होगा, ए स्क्वायर होगा एक्स स्क्वायर, बी स्क्वायर मतलब a square, two a b मतलब टू एक्स है और ये वाई स्क्वायर का वाई स्क्वायर, फिर ये होगा ए स्क्वायर, ये होगा बी स्क्वायर और ये होगा टू ए बी और ये जीरो को तो लिखने की जरूरत ही नहीं है। हम्म? अब इतना काम तो हमारा हो गया बेटा। अभी अगर इतना काम हो गया तो इसके अंदर एक चीज और है, इधर भी एक्स स्क्वायर है, इधर भी एक्स स्क्वायर है, काट दो, इधर भी ए स्क्वायर है, इधर भी ए स्क्वायर काट दो, इसको उधर भेज दो, तो क्या मिलता है, y square is equal to ये टू एक्स ए है, ये टू एक्स है इधर का और इधर का टू एक्स है इधर चले गया तो ये भी टू एक्स है, तो मेरे पास क्या आया, y square is equal to four a x है या फोर ए एक्स। ये स्टैंडर्ड इक्वेशन है आपकी फोर ए एक्स, parabola की स्टैंडर्ड इक्वेशन है y square is equal to four x. तो ऐसे निकालते हैं, ऐसा ये हुआ। क्या किया मैंने, पहले इन दोनों का डिस्टेंस लिया, पी एस का डिस्टेंस और पी एम का डिस्टेंस इक्वल होता है। यहां पर distance formula x minus a का whole square and y minus zero का होल स्क्वायर अंडर रूट के अंदर, और x माइनस माइनस ए का होल स्क्वायर और y माइनस वाई का होल स्क्वायर। अब दोनों जगह स्क्वायर रूट है तो मैंने दोनों के स्क्वायर रूट को हटा दिया स्क्वायर करके, हम्म, और स्क्वायरिंग करने से दोनों स्क्वायर रूट हट जाएंगे। तो ये कंडीशन ऐसी कैसी, इसको तो कुछ बदला ही नहीं मैंने, y माइनस जीरो को मैंने वाई स्क्वायर लिख दिया, y माइनस जीरो स्क्वायर तो वाई स्क्वायर लिख दिया, और ये x प्लस ए का होल स्क्वायर जीरो का स्क्वायर हो गया। अब क्या किया यहां पर, हम्म, यहां क्या किया मैंने कि ये एक्स स्क्वायर, ये a square minus two x है और ये वाई स्क्वायर, यहां किया फार्मूला लगा देना a square b square minus two a b, क्योंकि माइनस है, और a square b square plus two a b, और ये वाई स्क्वायर का वाई स्क्वायर, ये दोनों एक्स स्क्वायर एक्स स्क्वायर ये कट गया, तो ये कंडीशन आ गई। This is the equation of the standard equation of the parabola. इसको हम स्टैंडर्ड इक्वेशन ऑफ parabola बोलते हैं। और साथ में है लिखते हैं when a is greater than zero, जब ए जो है वो पॉजिटिव एक्स एक्सिस पे होगा तब, हम्म, ये इसका ये है। चलो इसका स्क्रीनशॉट ले लो, कोई आपको डेरिवेशन पूछे तो ये भी आपको निकालते आना चाहिए। हम्म, आइए दोस्तों अब इसमें हम आगे बढ़ते हैं। यहाँ पर आगे हमको क्या देके रखा है, आगे अगली चीज हमको समझ लेनी है कि भैया यहाँ पर ये क्या देके रखा है, पहली कंडीशन देके रखी सिमेट्री। सिमेट्री में क्या बोलता है ये इक्वेशन, थोड़ी थ्योरी है, हमारी टेक्स्ट बुक की थ्योरी है, लेकिन सारी थ्योरी मैं आपको बता रहा हूं। मैं जानता हूं कि ये वीडियो बहुत कमाल का बनने वाला है, ये वीडियो बहुत कमाल का होगा, जिस बंदे ने पूरा देख लिया ना वो कोई भी क्वेश्चन को उड़ा देगा, कोई भी क्वेश्चन आ जाए उसके सामने वो हंड्रेड परसेंट उस क्वेश्चन को कर लेगा, ठीक है। तो यहाँ क्या देके रखा है, सिमेट्री क्या है हम जानते हैं, इसकी इक्वेशन क्या है, y square is equal to four a x है। अगर मैं स्क्वायर का इधर कर दूं तो y square is equal to क्या हो जाएगा, under root four a x, और इसका क्या मतलब हो जाएगा, तो ये हो जाएगा y square is equal to plus minus two under root a x. बस वही चीज यहाँ बता के रखिए कि y जो है यहाँ y is equal to plus minus under root four a x यहाँ देके रखा है। The equation of the parabola can be written as, ऐसा लिखा जाता है क्योंकि हम इसको ऐसा कर सकते हैं, that is for the every value of x and therefore the two values of y which are negative, the therefore there are two values of y which are negative of the each other. Okay, दोनों एक दूसरे की निगेटिव, y की दो वैल्यूज है निगेटिव ऑफ ईच अदर, एक प्लस है तो एक माइनस है। ओके, मतलब सीधी सीधी बात है, यहाँ पर कुछ पार्ट आपका पॉजिटिव में आएगा, कुछ पार्ट आपका निगेटिव में आएगा, ठीक है ना। ये सिमेट्री साइड की बात हो रही है, और दोनों एक दूसरे के दोनों एक दूसरे के अपोजिट है ना, है ना, इसीलिए तो इसको एक्सिस ऑफ सिमेट्री क्या कर रही है, एक्सिस ऑफ सिमेट्री उसको दो इक्वल पार्ट्स में डिवाइड कर दे रही है। और रीजन क्या होगा, देखो भैया, अगर मैं बात करता हूं कि x लेस देन जीरो, तो x लेस देन जीरो मतलब ये इधर का पार्ट आएगा, x लेस देन जीरो मतलब इधर का पार्ट आएगा। The value of the y for every value of x less than zero, the value of the y will be imaginary. अब यार ये बना तो इस साइड है, तुम अगर इस साइड की बात करोगे तो फिर तो इमेजिनरी ही होगा, है ना, इस साइड इमेजिनरी होगा। तो ये बात समझ लो कि सारा का सारा जो है पूरा का पूरा ये पॉजिटिव या राइट साइड के अंदर होगा, वाई एक्सिस के राइट साइड में होगा, है ना। तो ये क्या बोलता है कि for the every x minus x less than zero, मतलब कि x की वैल्यू निगेटिव है, x लेस देन जीरो मतलब क्या x निगेटिव है। So the value of the y is imaginary, therefore the entire part of the curve lies in the right of the y axis. तो ये एंटायर पार्ट अगर देखिए कर्व का, तो वो राइट साइड में है। इस साइड की कभी बात करोगे तो इस साइड इमेजिनरी होगा, इस साइड नहीं बनेगा। इस साइड मतलब फिर वो आप ख्यालों में बना सकते हो ना, ख्यालों में बना सकते हो। हम्म, चलो बढ़ते हैं आगे। आगे क्या देके रखा है, सारे पॉइंट समझ लो जो बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है। Intersection with the axis क्या होता है, जो कर्व होता है वो एक्स एक्सिस को भी जीरो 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 पर, वाई एक्सिस को भी जीरो जीरो पर कट कर रहा है। तो देखा जाए तो ये इसका जो ये है इंटरसेक्शन पॉइंट, ये ओरिजिन ही है, है ना। इंटरसेक्शन विद द एक्सिस क्या है, ओरिजिन के ऊपर है। X is equal to zero, we have y is equal to zero, therefore the curve meets the coordinate axis at the zero zero. ये तो दिख रहा है हमको कि जीरो जीरो से होके जाता है। मैंने चारों में आपको बताया कि चाहे वो चाहे वो ऐसा बने, चाहे वो ऐसा बने, है ना, चाहे वो ऐसा बने, या फिर चाहे वो कुछ ऊपर से बने, या चाहे वो नीचे से बने, हर केस के अंदर वो ओरिजिन से होके ही जाएगा, ठीक है। और इसके लिए यहाँ पर जो इंटरसेक्शन होगा विथ एक्सिस होगी जीरो जीरो, ओरिजिन के ऊपर ही होगा। और शेप ऑफ द parabola, अब यहाँ ये बात समझने की, x goes to infinite and y यहाँ पर भी इन्फिनाइट जा रहा है ना, therefore the curve extend to the infinite, x grows larger and open in the right half of the plane, shape of the y square is equal to four x. मतलब ये जो है ये बढ़ते चले जाएगा भैया, ये बढ़ते चले जाएगा, है ना। X tends to infinity and y tends to infinity वाली बात यहाँ पर है, है ना। X, x tends to infinity है, y tends to infinity है, ओके। तो curve, the curve x tends to infinity as x grows larger and opens the right half of the plane, है ना, वो इस तरह से ओपन होते चले जाएगा। हम्म, चलो अब आगे बढ़ते हैं इसके अंदर। अब Focal Distance हम कैसे निकाल सकते हैं? अब यार आप बोलोगे सर अभी तो हमने फार्मूला निकाल दिया, Focal Distance कैसे निकालें? हम जानते हैं कि Focal Distance हम किसको कहेंगे। Focal Distance होता क्या है भैया? Focal Distance क्या होता है? Focal Distance होता है पीएस। अच्छा, पीएस का डिस्टेंस निकाला तो क्या होगा? वो x minus ए और वाई माइनस जीरो का होल स्क्वायर होगा। ये क्या होगा? ये होगा x minus ए का होल स्क्वायर और y minus zero का होल स्क्वायर, तो वाई स्क्वायर हो जाएगा ये। तो यार इससे काम नहीं हो रहा है। हमारे पास एक और तरीका है, हम जानते हैं कि पीएस जो है ना वो इक्वल है, पीएस या एसपी जो इक्वल है पीएम के भी इक्वल है। तो एम के कोऑर्डिनेट्स क्या होते हैं? एम के कोऑर्डिनेट्स माइनस ए वाई होते हैं। इनका डिस्टेंस निकालो तो ये क्या होगा? इनका डिस्टेंस निकालो, ये क्या होगा? ये होगा, एक मिनट रुकना, ये होगा x minus minus a whole square, x minus minus a whole square और y square, hmm, y minus y, एक मिनट रुकना, ये क्या आएगा भाई? एक काम करो, मैं आपको ऐसे नहीं बताता हूँ, नहीं तो अभी और गुगली हो जाएगी बच्चों की। ये है ना, मैं पी के कोऑर्डिनेट्स लिख देता हूँ। पी के कोऑर्डिनेट्स एक्स वाई है और एम के कोऑर्डिनेट्स क्या है? माइनस ए वाई है। मैं जरा पी एम निकाल लेता हूँ, पी एम निकाल लेता हूँ। तो पी एम क्या होगा? ये होगा अंडर रूट में, अंडर रूट में हम इसको लिख लेंगे, that is x minus minus a का whole square plus y minus y का होल स्क्वायर। तो मेरे प्यारे बच्चों क्या हो गया ये? ये हो गया x minus x minus minus plus का होल स्क्वायर और ये हो गया जीरो। तो पीएम क्या हो गया? पीएम हो गया एक्स प्लस ए, क्योंकि इस तो स्क्वायर है। अब पीएम अगर एक्स प्लस है तो यार पीएस को भी अपन ये लिख देते हैं। तो अगर Focal Distance कोई पूछे तो फार्मूला होगा एक्स प्लस ए का। Focal Distance क्या लिखोगे? Focal Distance क्या लिखोगे किसी की भी? Focal Distance लिखते समय लिख देना कि Focal Distance x plus a होती है, ठीक है। सिंपल सिंपल तरीका है, है ना। तो ये मत लिखो, ये लिखने की हमको जरूरत नहीं, ये ज़्यादा आपको गूगली बता रहा है तो इसको हटा देते हैं। हालांकि वो भी लिख सकते हैं बट ये ज़्यादा सिंपल है, ठीक है। तो बुक में जब आपको Focal Distance की बात आती है तो ऐसे लिखेंगे, हम्म? इसको आप डायरेक्ट एसपी लिख सकते हो, आप एसपी से इंडिकेट कर सकते हो और इसको लिखो x plus a, a x क्या होगा? एक्स, एक्स मतलब जो एक्स कोऑर्डिनेट होगा उसका ना, ठीक है।
क्लियर हो गया? हम्म, क्लियर हो गया। और ये एक्स क्या होगा, एक बात ध्यान रखना, ये एक्स क्या होगा, ये कोऑर्डिनेट होगा पॉइंट पी का, X is the axis of P, ठीक है, आपकी टेक्स्ट बुक में देके रखा है इसको। चलो इसको भी स्क्रीनशॉट ले लो। Focal Distance हमने निकाल लिया। अब हमको निकालना है अगला Latus Rectum. या Latus Rectum क्या होता है? Latus Rectum एक Focal Chord होती है जो परपेंडिकुलर होती है किसके ऊपर, जो परपेंडिकुलर होती है हमारे फोकस के ऊपर। अरे यार क्या हो गया इसको, ऐसा होता है कुछ, ठीक है। और इसका नाम अपन दे देते हैं, इसका नाम दे देते हैं, नामकरण संस्कार कर दिया जाए तो क्या होगा इसका नाम, बबुआ। इसका नाम हमें बुक में दे के रखा है एल एल डैश, ओके। इसको कैपिटल एल ले लो, इसको कैपिटल एल डैश ले लो। अब एक बात, ये पॉइंट क्या है, ए है भाई, ए जीरो है, मतलब ये पूरी जगह पर ए ही रहने वाला है। मुझे इसके वाई कोऑर्डिनेट नहीं पता, तो वाई कोऑर्डिनेट अपन सपोज कर लेते हैं कि ये एल है और ये माइनस का एल है, भाई दोनों तो सेम ही हो गए ना भाई। Focal Chord है तो Focal Chord अगर जो है फोकस से जो जाती है वो वहां पर उसको वो तो पक्का ये दोनों पार्ट इक्वल होने वाले हैं, तो इसको एल ले लेते हैं, इसको तो इसके कोऑर्डिनेट्स क्या बनेंगे, एल के कोऑर्डिनेट्स क्या बन रहे हैं, यहाँ एल के कोऑर्डिनेट्स क्या बन रहे हैं, एल के कोऑर्डिनेट्स अपन ले लेते हैं ए स्मॉल एल, और एल डैश के कोऑर्डिनेट्स क्या ले लेते हैं, ए और माइनस का एल, माइनस एल क्यों यार, ये नीचे जा रहा है ना, ये नीचे है ना, ये माइनस एल है, ये नीचे का है, वाई एक्सिस के नीचे का ये वाला, और ये ऊपर का है। तो कोऑर्डिनेट लिखते समय इसको हम क्या लिखेंगे, इसको लिखेंगे ए माइनस एल, और इसके क्या लिखेंगे, इसके हम लिखेंगे ए एल, ठीक है। तो ये काम हो गया हमारा। अब हम क्या करते हैं, इसको थोड़ा सा समझ लेते हैं। हम्म, अब मुझे इनका डिस्टेंस निकालना है, latus length of latus rectum, मतलब मुझे इनका लेंथ निकालना है। तो यार इनका लेंथ अपन निकाल लेते हैं, इनका लेंथ कैसे निकलेगा, how can we find out the length of this. तो एक काम करो, डिस्टेंस निकाल लो इनका, इनका हमको कुछ करना नहीं है, इनका हमको डिस्टेंस निकाल लेना है, हमारा काम हो जाएगा, ठीक है। तो निकालते हैं यहाँ पर, ये होगा L और L dash is equal to under root में ए माइनस ए और का होल स्क्वायर प्लस, इसको आगे बढ़ा दो, ये होगा L माइनस माइनस एल का होल स्क्वायर। तो ये एल एल डैश क्या हो गया, ये हो गया अंडर रूट, ये तो जीरो हो जाएगा, ये हो जाएगा एल प्लस एल का होल स्क्वायर। तो एल एल डैश क्या आ जाएगा, ये आ जाएगा टू एल का होल स्क्वायर, तो बाहर आके हो जाएगा two L. L L dash क्या हो गया, ये टू एल हो गया, मतलब ये पूरा डिस्टेंस कितना होता है, ये टू एल के इक्वल होता है। तो दिख ही रहा है मुझे वो टू एल होता है, उसमें नया क्या है, अब नया बताता हूं मैं आपको। अब हमारे पास में ये पहला वाला कोऑर्डिनेट क्या है, ये फर्स्ट वाला कोऑर्डिनेट, एल के कोऑर्डिनेट क्या है, एल का कोऑर्डिनेट हमारा क्या है, ए एल है, एल का कोऑर्डिनेट क्या है, ए एल है। हम जरा इस कोऑर्डिनेट का यूज करते हैं, y square is equal to four a x में, है ना, y square is equal to four a x में हम ये वाली वैल्यू पुट करते हैं, तो क्या होगा, एल की जगह आप इसको पुट करो, y की जगह यहां पर देखो x की जगह पर a आएगा, y की जगह l आएगा, तो ये होगा एल स्क्वायर, ये फोर, ये इंटू ए का a, और x की जगह भी मैं a रख दूंगा, तो एल स्क्वायर क्या हो गया, फोर ए स्क्वायर हो गया, तो एल क्या हो जाएगा, under root four a square, तो ये कितना हो गया, टू ए हो गया, तो एल कितना आ गया, टू ए आ गया, और अगर एल टू ए आ गया तो Length of Latus Rectum क्या होगी, Length of Latus Rectum क्या होगी इस केस में, इस केस में एल एल डैश क्या होगा, टू इंटू टू ए, तो ये फोर ए हो जाएगा, ये two into two a four a हो जाएगा, ये एल एल डैश, ठीक है। तो डिस्टेंस ये एल एल डैश हो गया, एल की वैल्यू क्या हो गई ये, तो ये एल हमने जो सपोज किया था ये वाला, ये ए एल जो सपोज किया था, इसके कोऑर्डिनेट एक्चुअली क्या हो जाएंगे, इसके एक्चुअल कोऑर्डिनेट्स हो जाएंगे ए और एल की जगह अपन लिखेंगे टू ए, ए टू ए, और ये क्या होगा ए माइनस टू ए, ठीक है। तो ये एक्चुअल इसके कोऑर्डिनेट्स हो गए, ये एक्चुअल इसका डिस्टेंस हो गया एल एल डैश। आप इसको देखो, आपको Length of Latus Rectum बोला तो आप उसको फोर ए लिखोगे, है ना, Length of Latus Rectum के, और उसके जो कोऑर्डिनेट्स होंगे, Latus Rectum के कोऑर्डिनेट्स होंगे, एल के कोऑर्डिनेट्स क्या होंगे, वो हो गए ए टू ए और एल डैश के हो गए ए माइनस टू ए। तो ये चीजें यहां से हमको सीखने को मिली है, बड़ा सिंपल सा है, बड़ा सिंपल सा है। अब मैं आपको आगे लेके चलता हूं, सारे का सारा कलेक्शन एक ही जगह पे है, सारा का सारा कलेक्शन एक ही जगह पे है। इसको ये एक्टिविटी हटाता हूं मैं, एक्टिविटी के भी हमको जरूरत नहीं, ये वाली बात अब ये समझना है यार। देखो फोकस, इस केस में फोकस ए जीरो होगा, दिख रहा है, इस केस में फोकस हमारा ए जीरो है, इस केस में फोकस जीरो भी है, देखो ए जीरो और जीरो भी, इधर बनेगा तो ए जीरो, ऊपर बनेगा तो जीरो भी, इधर बनेगा। दूसरी बात है डायरेक्ट्रिक्स, इक्वेशन ऑफ डायरेक्ट्रिक्स यहां पर क्या है भाई, x is equal to minus a है, तो ये x plus a is equal to zero होगा। इक्वेशन क्या होगी, x plus a is equal to zero होगी इक्वेशन ऑफ डायरेक्ट्रिक्स, और यहां पर होगी y plus b is equal to zero. दोनों का ये फर्क है, ये x plus a is equal to zero, y plus b is equal to zero. दोनों केस में वर्टेक्स सेम है, मैंने बोला था आपको वर्टेक्स दोनों केस में सेम आएंगे। यहां पर यहां पर end points of the latus rectum बोलते हैं। End points of latus rectum मतलब क्या, अभी हमने जो किया पिछली स्लाइड के अंदर, हमने पिछली स्लाइड में जो किया वो क्या था, end point of latus rectum क्या था यहां पर, तो end point of latus rectum जो हमने देखा था, एक मिनट रुकना, पूरा पीछे जाना पड़ेगा, ये नहीं है, ये नहीं है, है ना, हाँ, end points of latus rectum क्या था, ए एल और A minus L dash, minus L, या फिर इसको ए और टू ए और ए माइनस टू ए हम लिखेंगे। तो end point of latus rectum क्या हो गया यहाँ पर, end point of latus rectum यहाँ पर हो गए ए और प्लस माइनस ए लिख के रखा भाई, या तो ए लिखो टू ए लिखो और ए माइनस टू ए, तो ए प्लस माइनस टू, और इस केस में क्या होगा, वो टू बी माइनस बी होगा, है ना, वो क्या होगा, टू बी माइनस बी होगा, ये पार्ट बड़ा आ रहा है ना, तो टू बी है ना प्लस माइनस, यहाँ पर क्या आएगा plus minus two B and B. Length of latus rectum हम यहाँ पर क्या लिखेंगे, जब लेंथ निकालना होगा तो हमने लेंथ क्या निकाला था, फोर ए निकाला था, तो मॉड्यूलस ऑफ फोर ए करना पड़ेगा, भले वो निगेटिव आए बट उसको हम मॉड में लिखेंगे ताकि पॉजिटिव बन जाए। एक्सिस ऑफ सिमेट्री यहाँ पर एक्स एक्सिस है, यहाँ axis of symmetry X axis है, ये इसको दो पार्ट में डिवाइड करिए, यहाँ वाई एक्सिस है, एक्सिस ऑफ सिमेट्री यहाँ पर वाई एक्सिस है, तो ये वाई एक्सिस हो गई। Equation of axis y is equal to zero, यहाँ पर हम इक्वेशन ऑफ एक्सिस जो लेंगे वो y is equal to zero लेंगे और यहाँ x is equal to zero लेंगे, ठीक है। अगली बात, टेंजेंट, टेंजेंट वर्टेक्स, टेंजेंट क्या होती है, सर्कल में सीखी है, ये सर्कल है, ये लाइन टच करके जा रही है, टेंजेंट है। इस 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 Parabola में टेंजेंट क्या है, इस Parabola में टेंजेंट क्या है, वाई एक्सिस है, और इस बोरा इस Parabola के टेंजेंट क्या है जो टच करके जा रही है, वो कौन टच करके जा रही है, यहाँ पर एक्स एक्सिस है, तो ये एक्स एक्सिस है, ठीक है। Focal Distance, Focal Distance अभी हमने निकाला था एक्स प्लस ए और यहाँ वाई प्लस बी होगा। ये सारे फार्मूले याद रखना है, पूरी एक्सरसाइज तुम ऐसी कैसे उड़ा दोगे, ठीक है। अब इसके अंदर कुछ और चीजें हैं जो आगे देके रखी, पैरामीट्रिक फॉर्म है, उसके बाद में जो हमारे टेंजेंट, टेंजेंट की सारी कंडीशन है, है ना। अब हम उसको करते हैं, पहले आप इसका स्क्रीनशॉट ले लो, ये सारे फार्मूले याद रखो क्योंकि इसी के ऊपर पूरा का पूरा एक्सरसाइज है, इसी के ऊपर पूरा का पूरा एक्सरसाइज है, ठीक है। चलो स्क्रीनशॉट ले लो।